है यह रेल्वे क्रॉसिंग आसपास के जो मेडिकल चौराहां और केपी कॉलेश की तरफ से जिन लोगों को इधर राम बाग की तरफ आना होता है वो इसी रास्ते का इस्तिमाल करते हैं क्योंकि यह साइकल वालों के लिए जो रोड ओवर बिज है हाई राइस यह काफी उंचा है चड़ाई काफी है इसमें इस वज़े से लोग नीचे से ही आना पसंद करते हैं और इस वज़े से यह देखिए साइकल चाला कि धर से निकल के आते हुए अब यह धर से क्रॉस करके इस तरफ जाएंगे और यह पैदल आने जाने वाले पब्लिक भी वास्तों में इस जिगह पे यह खुला रहना चाहिए था क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टन लिंक है यह जिस तरह से बादसान अगर में निसाद गंज के बाद रेलवे क्रॉसिंग को रोड ओबर बेस उपर गामी से बनने के बाद भी खुला हुआ छोड़ा हुआ है जिससे कि लोग आ जा सकें लेकिन जिनको डायरेक्ट जाना है वो उपर से सीधे उपर गामी से उससे सीधे चले जा सकतें यहाँ भी वोई पोईशन है नीचे अगर खुला रहता तो कुछ जो पबलिक है उनको इतनी दिक्कत नहीं होती मुख स्टेशन जो कि इधर बाही तरब जाके है वहाँ जब प्लेटफर्म खाली होगा तभी यह ट्रेन जो कि प्रायाग्राज रामगाज में खड़ी है इस मुख यहां से तभी वो जाएगी और यह लगातार आवाजाही होते वे इस रेल्वे क्रॉसिंग के पास से चाहे पैदल हूँ या साइकिल सबार हूँ सभी जाते हुए छोटे बड़े हैं इस एरिया के लोगों के लिए हो सकता है अगर कोई कि सही दिशा में राजनितिक पहल हो जाया किसी पार्टी की तरफ से यहां अंडर पास बन सकता है बहुत हासानी से नीचे अच्छी खासी जगह है यहां अंडर पास बनने से सभी लोगों को जो रामभा की तरफ से या जीवन जोती और पुराने यमनापुल से जो निकल के इदर मैडिकल कॉलेज बालशन की तरफ सीधे जाना चाहते हूं सीधे जा सकते हूं इस सैक्लिस्ट मतलब बाकी तो जो लोग अब तो सभी लोग जा पाएंगे तब तो और सुविधा जनक हो जायेगा जै बाबा नीम करो ली अंडर पास बन सकता है यहां पर बाहर निकल क दुकान बहुती चलती फिरती दुकान है खान पान सेवा यह लेविल क्रोसिंग रामभाग से निकल के सीधे यह रोड रोड अबर बे जो उपर गामी सेथु बना है उसके नीचे नीचे रास्ता गया है पहले यही रास्ता जोडा करता था बालसन चौराएंगो और यह साल दवजनिक सुलब सौचालय और इस्नान घर सच भारत सच प्रदेश डॉक्टर संजय पांडे यह सीधे रामभाग अनमान मंदीर की तरफ जाते हुए यह संद्रम टावर इस्थान यहां कोचिंग इस्टूट और अन्य प्रतिस्थान है यह रोड बाहें बहराना की तरफ जाते हुए अधर क्या है उदाइने सीधे चौके रिया एक और लॉट पेमस प्रतिस्थान मधूर मिलन स्वीट इस चोड़ाए की पहचान कह सकते हैं एसेंस ते होगारा टूट रिस्कों का और इधर से ये दाहिने निकलते वे फूल माला की दुकान है और ये मुख सिखर के दर्शन और ये चमकता हुआ मंदिर का रांगण के बाहर का हिस्सा और ये नौग्रा मंदिर पथर चट्थी राम लीला रमेटी प्रयाग यूट और ये नौट का रेहन पादा जादा बाहर का इंए भादा प्रयाग और ये प्रया रहर अधर वे चमकता है और ये ये खुद्धा